गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं आज आप लोगों को इंजीनियरिंग फिजिक्स लैब में Hall Effect के बारे में पढ़ाने जा रहा हूँ। क्या होता है Hall Effect, कैसे जनरेट होता है हॉल वोल्टेज, ये सारे चीज़ें के बारे में हम लोग इसके आगे अध्ययन करेंगे। ये सिर्फ आप लोगों की स्टडी है, इसमें कोई एक्सपेरिमेंटल डाटा नहीं लेना, ये सिर्फ आप लोगों को स्टडी करना है। तो इसलिए हम लोग आगे चलते हैं और सिलसिलेवार ढंग से इसके बारे में स्टडी करते हैं। इसमें आप लोगों को रीडिंग चूंकि नहीं लेनी है तो एक्सपेरिमेंटल कोई डाटा लिखकर कैलकुलेशन वगैरह नहीं करने हैं आपको। आपको बस जैसे जैसे मैं आगे पीपीटी दिखाऊंगा, जैसे जैसे थ्योरेटिकल चीज़ें आती जाएंगी और जैसे जैसे फिगर भी आते चले जाएंगे, वैसे वैसे आपको अपने फाइल्स में या पिन पेज में बनाना है। और उसी तरीके से फोटो लेके, जैसे एक्सपेरिमेंटल वाले चीज़ में आप फोटो पिक्स या लेकर अपलोड करते थे, वैसे ही इसमें भी अपलोड करना है, ठीक है। तो चलो देखते हैं आगे क्या होता है Hall Effect. तो Hall Effect क्या है इसके बारे में चलो कुछ बेसिक्स देते हैं। तो Hall Effect was discovered by Edwin Hall. एक एडविन हॉल नाम का साइंटिस्ट था 1879 में, ठीक है। उन्होंने ही इस Hall Effect के बारे में अध्ययन किया, इसका आविष्कार किया, ठीक है। It is the production of voltage difference across an electrical conductor. Electrical conductor के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस होता है ये Hall Effect, ठीक है। आज जब भी कोई, आ, कंडक्टर हुआ, उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाइड है और मैग्नेटिक फील्ड भी उसी समय अप्लाइड है, तो जो फोर्स और फोर्स जनरेट होगा और फोर्स जनरेट होने के बाद जो वोल्टेज क्रिएट होगा उसको Hall Effect बोलते हैं, हॉल वोल्टेज बोलते हैं, और इस इफेक्ट को, इस फिनोमिनन को Hall Effect बोलते हैं। तो चलो इसको समझने के लिए हम लोग स्टेप बाय स्टेप इसका अध्ययन करते हैं, कैसे ये जनरेट होता है, उसको स्टेप वाइज मैं बना दिया हूं और स्टेप वाइज आप भी लिखोगे इसी प्रकार से। तो इसमें क्या है कि पहले क्या करो कि आप एक सिलेक्ट करो, कोई कंडक्टर, कंडक्टर सेलेक्ट करो या कोई सेमीकंडक्टर सेलेक्ट करो, ठीक है। उसके कंडक्ट, उसको सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है कि उसके अक्रॉस एक इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाइड करना है। जैसे मान लो कि मैं ये फिगर लिया हूं, ठीक है, ये हमारा क्या है, एक कंडक्टर हो गया या सेमीकंडक्टर हो गया, एक स्लाइस है, ठीक है, और इसका मान लो थिकनेस टी है, ठीक है, और इसका यहाँ पे हम लोग मान लो कि अप्लाइड वोल्टेज लगाते हैं, ठीक है। ये मान लो कंडक्टर स्लाइस है, इसको आगे बढ़ाते हैं, मान लो कि यहाँ पे मैंने पॉजिटिव चार्ज से इसको क्या कर दिया, पॉजिटिवली बैटरी के पॉजिटिव से इसको कनेक्ट कर दिया और इसके बैटरी के निगेटिव से कनेक्ट कर दिया, ठीक है, कनेक्ट हो गया हमारा। अब जाहिर सी बात है कोई कंडक्टर के क्रॉस हम बैटरी लगाएँगे तो जाहिर सी बात है उसके अंदर जो है करंट फ्लो करना स्टार्ट होगा। तो देखो करंट I flow क्या है, स्टार्ट कर गया करंट I flow करना। अब जैसे ही आई फ्लो करेगा, ठीक है, I current होगा, तो आपको पता होगा कि direction of electron is always opposite than that of the direction of current. एक बार फिर से मैं दोहराता हूं कि direction of the electron that is flowing from the conductor is always opposite than that of the direction of current. यानी करंट के डायरेक्शन के कंप्लीट अपोजिट होता है डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन। देखो तो कैसे आप लोग, आप लोगों ने ट्वेल्थ में भी पढ़ा होगा इसके सिलसिले में, तो आप लोग इसके जानते होंगे डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो देखो अब इलेक्ट्रॉन को फ्लो कराते हैं। चलो देखो ये हमारा इलेक्ट्रॉन है, अब स्टार्ट निगेटिव टर्मिनल से इजेक्ट होगा और ये फ्लो करने लगेगा। देखो कैसे फ्लो करता है आगे, ठीक है, आगे ऐसे ऐसे करके हमारा इलेक्ट्रॉन जो है मूव करना स्टार्ट होगा। ये ध्यान रखना, स्टेप वन में अभी हम लोगों ने क्या किया, एक कंडक्टर लिया और कंडक्टर के दोनों टर्मिनल को एक बैटरी से चार्ज क्या किया, बैटरी जो चार्ज्ड है उसको एक पॉजिटिव टर्मिनल से यहाँ कनेक्ट कर दिया और एक नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया और फिर इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट होने लगा, करंट का मूवमेंट होने लगा। अब ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे टर्मिनल ए है, क्या है हमारा टर्मिनल या पॉइंट मान लो ए है, यहाँ पे पॉइंट क्या है, बी है। अब सोचो कोई अगर बोले कि हमें पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस, मान लो कि हम यहाँ और यहाँ एक मान लो वोल्ट मीटर कनेक्ट कर दें, क्या करें, वोल्ट मीटर कनेक्ट करते हैं और उसको बोले कि हम लोग चलो भाई पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करते हैं, तो ये बताओ कि क्या वोल्टेज होगा। ये और ये मान लो वायर कनेक्ट कर दिया, यहाँ, यहाँ से एक वायर और एक यहाँ से एक वायर, अगर हम लोगों ने वहां वोल्ट मीटर से मेजर करने का सोचा है और करेंगे तो क्या वहां पोटेंशियल डिफरेंस कुछ वैल्यू आएगा कि जीरो आएगा? डेफिनेटली जीरो आएगा, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन जो है हमारा ये फ्लो ऐसे कर रहा है, यानी दोनों जो टर्म, दोनों, दोनों जो पॉइंट है, पॉइंट ए और पॉइंट बी, वो दोनों सेम पोटेंशियल पे है। अभी जैसी मैंने करंट फ्लो कराया इसे, तो पॉइंट ए और पॉइंट बी जो है वो दोनों सेम पोटेंशियल पे है, और इसी के कारण जब अगर हम वोल्टेज मेजर करेंगे पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच में, तो हमारा जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो जीरो होगा, ठीक है ना। इसीलिए यहाँ पे हेडिंग भी लिखा हुआ, when the electron flow without the magnetic field. तो ये बिना मैग्नेटिक फील्ड के का सिनेरियो है जब पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन ए और बी के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, जीरो है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग।
अब देखो स्टेप टू में क्या है, when we keep the whole arrangement in the magnetic, magnetic field where N is the north pole of the magnet and S is the south pole of the magnet. मान लो कि हमारा जो अरेंजमेंट था, ये अरेंजमेंट टोटल अरेंजमेंट है, और मान लो कि हम मैग्नेट इस तरीके से लगाएँ कि इसके पीछे नॉर्थ पोल है और इसके आगे क्या है हमारा साउथ पोल है। ध्यान से एक बार सुनो, ये पूरे होल अरेंजमेंट को हम लोग कर लगा दें कि यहाँ पे इसके पीछे नॉर्थ पोल हो मैग्नेट का और इसके आगे साउथ पोल हो, तो आप लोग फिर ट्वेल्थ में पढ़े होंगे कि मैग्नेटिक फील्ड कहाँ से कहाँ पास फ्लो करता है, तो north pole to south pole, ठीक है ना। तो ये हमारा जो है हमारा मैग्नेटिक फील्ड, फील्ड जो है वो फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा। देखो यहाँ पे ये हमारा देखो मैग्नेटिक फील्ड पीछे से आगे आना स्टार्ट हो गया, ये मैग्नेटिक फील्ड क्या हुआ, पीछे से आना स्टार्ट हो गया, ठीक है। अब इसमें हमारा तुम्हारा क्या हो रहा है, करंट फ्लो कर रहा है, ठीक है ना, करंट भी फ्लो कर रहा है, इलेक्ट्रॉन भी फ्लो कर रहे हैं। अब इसमें क्या है होगा कि अब चूँकि इलेक्ट्रॉन भी फ्लो हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड भी अप्लाई हम लोगों ने कर दिया है, तो अब चलो पीछे वाले स्लाइड पे चलते हैं, इसमें क्या है, यहाँ पे चलो। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि जैसे ही मैग्नेट अप्लाई करते हैं और मैग्नेटिक फील्ड फ्लो होने लगता है तो इलेक्ट्रॉन के ऊपर एक फोर्स आ जाता है, फोर्स अप्लाई होने लगता है, जिसको हम लोग मैग्नेटिक लॉरेंज फोर्स भी कहते हैं। इलेक्ट्रॉन पे जो हमारा फोर्स आने लगता है, अप्लाई होने लगता है, उसको हम लोग मैग्नेटिक लॉरेंज फोर्स भी बोलते हैं, ठीक है। तो और इस फोर्स को अगर हम आइडेंटिफाई करना चाहते हैं कि ये फोर्स किस डायरेक्शन में भाई लग रहा है, किस डायरेक्शन में, तो हम लोगों को फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल से निकालना पड़ेगा। फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल जानते ही होंगे आप लोग, ट्वेल्थ में पढ़ा होगा। फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल क्या होता है कि अगर आप लेफ्ट हैंड को इस प्रकार से रखते हैं, ठीक है, लेफ्ट हैंड ध्यान देना, लेफ्ट हैंड को इस तरीके से रखते हैं कि लेफ्ट थंब, फोर फिंगर और मिडिल फिंगर आपस में क्या हो, तीनों 90 डिग्री का कोण बनाए, तीनों एक दूसरे के रिस्पेक्ट में 90 डिग्री का एंगल बनाना स्टार्ट कर दिया है। तो देखो यहाँ पे मैं लिखा हूँ डिनोट द डायरेक्शन, तो क्या होगा, 90 degree to each other where four finger denotes the direction of magnetic field, ठीक है ना, वेयर फोर फिंगर हमारा कहाँ क्या डिनोट करे, तो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन डिनोट करे। मिडिल फिंगर हमारा डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन यानी पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन का हमारा डायरेक्शन बताने लगे, तो उस केस में क्या होगा कि हमारा जो लेफ्ट थंब है वो डायरेक्शन ऑफ फोर्स यानी direction of magnetic Lorentz force को दर्शाने लगेगा। एक बार समझ फिर से मैं दर्श बताता हूँ कि जब फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल को लगाएँगे तो हमारा जब फोर फिंगर क्या है मैग्नेटिक फील्ड को दर्शा रहा है और मिडिल फिंगर जो है वो हमारा डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन कर रहा है, तो उसी समय हमारा जो लेफ्ट थंब है वो डायरेक्शन ऑफ फोर्स बताएगा। तो देखो आगे चलते हैं, देखो ये हमारा स्लाइड है, मैग्नेटिक फील्ड उधर से इधर आ रहा है यानी पीछे से आगे आ रहा है, ये हमारा करंट पास कर रहा है, इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है। तो अब जो इसमें फोर्स है, अब मैं ये इस पे जो फोर्स आएगा तो आप लेफ्ट थंब ऐसा करो, हाथ को पकड़ो और हाथ, और हाँ एक चीज मैं आ, बताना चाहता हूं कि जो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल है वो हमेशा पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन पे यानी पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन पे अप्लाई होता है। तो अगर हम पॉजिटिव अप्लाई इस पे पॉजिटिव मान लो ये इलेक्ट्रॉन है, इस पे हम लोग क्या करते हैं अप्लाई करते हैं। तो मान लो कि लेफ्ट हम ऐसा लेफ्ट अपना हैंड ऐसा रखो कि हमारा जो डायरेक्शन ऑफ क्या है यानी मिडिल फिंगर, मिडिल फिंगर हमारा क्या था मैग्नेटिक फील्ड, तो मिडिल फिंगर जो है उधर से इधर हो यानी पीछे से आगे हो, और फोर फिंगर और सॉरी क्या बोलते हैं यहाँ पे हमारा जो था बी जो है फोर फिंगर जो था हमारा मैग्नेटिक फील्ड था, फोर फिंगर हमारा पीछे से आगे होना चाहिए और मिडिल फिंगर क्या है डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन है, पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन है। तो मान लो हाथ को अंगुली जो है तुम्हारा मिडिल फिंगर उसको ऐसे कर दो यानी राइट टू लेफ्ट कर दो, और तुम्हारा फोर फिंगर है उसको पीछे से आगे करो, तो जो तुम्हारा फोर्स अप्लाई होगा वो ऊपर होगा। फोर्स क्या होगा ऊपर अप्लाई होगा, इसके अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स पॉजिटिव पे होगा, पॉजिटिव चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन पे होगा। तो चूंकि ये निगेटिव चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन है, है ना, ये जो है निगेटिव चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो इस पे जो हमारा फोर्स होगा वो कहाँ आएगा नीचे अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये क्या है कि जि, जितना भी है ये निगेटिव चार्ज अपना अप्लाई होना यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा, निगेटिव फोर्स अप्लाई यहाँ पे होना। देखो तो ये जो है हमारा इलेक्ट्रॉन धीरे धीरे करके फोर्स चूंकि आ रहा है ना, तो वो इलेक्ट्रॉन को धक्का दे रहा है। अब जाहिर सी बात है फोर्स लग रहा है तो फोर्स जहां भी लगेगा तो वो इलेक्ट्रॉन उसी डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस पे फोर्स ऊपर से नीचे की ओर अप्लाई होने लग रहा है फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल के तहत, तो ये हमारा फोर्स जो है अपने नीचे हो रहा है, तो हमारा जो इलेक्ट्रॉन है वो नीचे आना स्टार्ट हो गया। ठीक है, देखो नीचे आ गया।
देखो आ रहा है, ठीक है ना, ये हमारा है। और कुछ कुछ इलेक्ट्रॉन उधर भी जाएगा, यानी positive charge, positive terminal of the battery की तरफ भी जाएगा। अब जैसे जैसे समय आगे बढ़ता जाएगा, सोचो अब जैसे मान लो कि इनफाइनाइट की हम बात करें या ऐसा समय बात करें जो बहुत सारा समय बीत चुका हो, तो कुछ समय के बाद ऐसा होगा कि मेजॉरिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन यानी मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन जो है वो जो पॉइंट बी था यानी नीचे वाला पॉइंट था वहां पे आके एकत्रित या जमा होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है ना। ध्यान दो, जब नीचे वाला पॉइंट निगेटिवली चार्ज हो जाएगा तो उसके अपोजिट यानी ऊपर वाला पॉइंट क्या होगा, ऑटोमेटिकली पॉजिटिव पोटेंशियल पे हो जाएगा। यानी नीचे वाला जो पोटेंशियल है वो निगेटिवली पोटेंशियल हो गया, तो ऊपर वाला क्या हो गया हमारा, ऊपर वाला हमारा पॉजिटिव पोटेंशियल पे आ गया, ठीक है ना। ऊपर वाला हमारा क्या हुआ, पॉजिटिव पोटेंशियल पे आ गया, ठीक है। चलो आगे देखो, यहाँ पे, यहाँ पे देखो, ये हमारा क्या है, स्लाइस है या कंडक्टर बोलो या सेमीकंडक्टर बोलो, ठीक है। देखो फिर ये करंट फ्लो कर रहा है, जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है उसके बाद की हम बता रहे हैं, मैग्नेटिक फील्ड पीछे से आगे था, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड। अब ये जो हमारा जो है इलेक्ट्रॉन है वो क्या हुआ, नीचे सब जमा स्टार्ट होने लगा, ठीक है, सब ये नीचे स्टार्ट जमा होने लगा, ठीक है ना, सब नीचे आ गया, देखो नीचे आ गया, देख रहे हो, धीरे धीरे सब नीचे आ गया, जमा हो गया हमारा इलेक्ट्रॉन, ठीक है। यानी नीचे वाला अब हमारा क्या हो गया, जाहिर सी बात है कि अब निगेटिवली चार्ज हमारा नीचे कलेक्ट हो गया है तो वह लो पोटेंशियल पे हो जाएगा। कहीं भी हम लोग ट्वेल्थ में भी पढ़े हैं तो हाई पोटेंशियल का मतलब क्या है, हाई का मतलब है कि हम लोग हमेशा अपने बोलचाल की भाषा में हाई पोटेंशियल उसी को बोलते हैं जो पॉजिटिवली चार्ज्ड हो। यानी बैटरी का, मान लो कि बैटरी तो आप जानते हो, तो बैटरी का एक टर्मिनल अगर हम उसको सिंबल के फॉर्म में डिनोट करते हैं तो एक बड़ा सा टर्म, एक बड़ा सा लकीर खींचते हैं, एक छोटा सा लकीर खींचते हैं, तो बड़ा वाला जो होता है पॉजिटिव होता है तो हम उसको पॉजिटिवली वो पॉजिटिव टर्मिनल बोलते हैं और छोटा वाला को निगेटिव टर्मिनल। तो अब जाहिर सी बात है जहां ज्यादा इलेक्ट्रॉन जमा हो गया उसको वो लो पोटेंशियल पे हो गया, और इसके अपोजिट यानी ऊपर वाला हमारा क्या हो गया तो हाई पोटेंशियल पे हो गया। ये हो गया ना हमारा हाई पोटेंशियल पे हो गया, ठीक है ना। अब देखो तो यानी अब टोटल, अब देखो अब इसको मैं पीछे वाले बात से कंपेयर करता हूं। पीछे वाले स्लाइड में मैंने बताया था आपको बिना मैग्नेटिक फील्ड के, बिना मैग्नेटिक फील्ड के मैंने बताया था कि जब कंडक्टर के क्रॉस क्या लगता है इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया जाता है तो करंट हमारा फ्लो होना स्टार्ट हो गया था। आप लोगों ने पीछे वाले पीपीटी में भी देखा था कि हमारा करंट किधर से किधर फ्लो कर रहा था। हमारा करंट जो था लेफ्ट टू राइट फ्लो कर रहा था, लेकिन इलेक्ट्रॉन जो था हमारा राइट टू लेफ्ट फ्लो कर रहा था, कर रहा था हमारा। अब जैसी करंट कर रहा था तो अगर हम पॉइंट ए और पॉइंट बी पॉइंट ए और पॉइंट बी के बात करें, यानी पॉइंट ए कहाँ था, तो पॉइंट ए हमारा ऊपर था और पॉइंट बी कहाँ था, तो पॉइंट बी नीचे था। <coughs> सॉरी, तो पॉइंट ए जो है, पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच का हम लोगों ने पोटेंशियल डिफरेंस जाना भी था, तो कितना था उस समय, क्या था, जीरो था, क्योंकि सेम पोटेंशियल था ना सर, दोनों तरफ से, ऊपर से भी same amount of electron flow कर रहा था और नीचे से भी सेम अमाउंट ऑफ फ्लो जो है electron right to left flow कर रहा था, इसीलिए उसमें ऊपर भी सेम पोटेंशियल था, नीचे भी सेम पोटेंशियल था, हर एक जगह जो था सेम पोटेंशियल था। इसीलिए अगर हम लोग वोल्ट मीटर लगाकर अगर पोटेंशियल डिफरेंस भी मेजर करना चाहे तो पोटेंशियल डिफरेंस हमारा जो आएगा वो जीरो आएगा, ठीक है ना। लेकिन अब क्या हो रहा है, अब जो हम लोगों ने मैग्नेटिक फील्ड लगा दिया तो अब हो क्या रहा है कि हमारा जो नी-, नीचे वाला जो टर्मिनल है वो लो पोटेंशियल हो गया, अब ऊपर वाला हाई पोटेंशियल हो गया, क्योंकि ऊपर वाला जो है हमारा पॉजिटिवली चार्ज हो गया और नीचे वाला क्या हो गया, वो निगेटिवली चार्ज हो गया, इसीलिए दोनों के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो गया। अब पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो गया तो जाहिर सी बात है कि अगर हम वोल्ट मीटर से इसको मेजर करना चाहें तो जाहिर सी बात है कोई एक प्रॉपर और पर्टिकुलर वोल्टेज वो बताएगा, ठीक है ना। तो वही वोल्टेज को हम लोग क्या बोलते हैं, हॉल वोल्टेज, ठीक है। देखो स्टेप फोर में हमने बताया है कि point A negatively charge, sorry positively charge हो जाएगा और बी जो है निगेटिवली चार्ज हो जाएगा, और दोनों के बीच का जो वोल्टेज है वो डिफरेंस है या पोटेंशियल डिफरेंस है या जो वोल्टेज ए और बी के बीच का निकालते हैं वो हॉल वोल्टेज होता है, ठीक है। आपको ये सब सारे जो थ्योरी मैं लिखा हूँ पीपीटी पे वो सारा आपको लिखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> तो फाइनली, फाइनली क्या होगा, तो फाइनली देखो ये हमारा कंडक्टर है, मैग्नेटिक फील्ड आ गया, ये हमारा करंट फ्लो कर रहा है, देखो करंट ये नीचे इलेक्ट्रॉन जम आकर ये जम गया, या कह सकते हो यहाँ पे आके कलेक्ट हो गया, और आगे देखो क्या होता है, देखो इधर इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है कुछ कुछ, और उसके बाद हम लोगों ने ऊपर यानी एक पॉइंट यहाँ ऊपर और एक पॉइंट नीचे दोनों टर्मिनल को एक कनेक्ट कर दिया, मान लो वोल्ट मीटर से कनेक्ट कर दिया। देखो यहाँ वोल्ट मीटर है, ये हमारा जो है ये क्या है, हमारा वोल्ट मीटर है, ये रीडिंग का साइन है, ये डेविएट करेगा तुम्हारा। तो जैसे ही हम यहाँ दोनों वायर यहाँ पे कनेक्ट करते हैं तो ये हमारा क्या होगा, डेविएट होना स्टार्ट हो जाएगा। It means it shows something voltage या some voltage between the point A and B. यहाँ पे पॉइंट ए था और यहाँ पे क्या था, पॉइंट बी था, तो ये डिफ्लेक्ट होना हमारा वोल्ट मीटर स्टार्ट हो जाएगा। वही वोल्टेज हमारा होगा क्या, Hall voltage, V H. Hall voltage को किससे डिनोट करते हैं, तो वी एच से डिनोट करते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये देखो, तो अब इसका voltage, how to calculate the Hall voltage, voltage इसका फॉर्मूला होता है, देखिए V H is equal to Sorry B I N Q T, where V H is equal to Hall voltage. B क्या था हमारा, मैग्नेटिक फील्ड था। आई का क्या है तो बायस करंट है। बायस करंट क्या है, डीसी वोल्टेज अगर लगा दिए तो आई क्या है हमारा, बायस करंट हो गया। एन जो है हमारा चार्ज कैरियर हो गया, क्यू जो है atomic unit of charge, charge होता है ना उसका एटॉमिक यूनिट है, ठीक है। आगे देखो, चलो इसके एप्लीकेशंस के बारे में बात करते हैं। क्या क्या इसका एप्लीकेशन होता है, कहाँ यूटिलाइज इसको कर सकते हैं। हॉल, आखिर हॉल वोल्टेज का कंसेप्ट आया ही क्यों, आखिर कुछ ना कुछ इसका एप्लीकेशन होगा तभी तो हम लोग पढ़ भी रहे हैं, राइट। चलो आगे देखते हैं। देखो तो हॉल प्रोब्स, इसको हॉल प्रोब्स में भी इस्तेमाल होता है, are often used as magnetometer, that is to measure magnetic field और inspect material like tubing और pipelines using the principle of magnetic flux linkage, ठीक है। दूसरा इसका यूज होता है हॉल इफेक्ट डिवाइसेस। ये चूंकि ये जो डिवाइसेस है हॉल इफेक्ट वाला डिवाइसेस, वो बड़ा ही लो सिग्नल लेवल प्रोड्यूस करता है। इसका मतलब ये एम्पलीफिकेशंस के लिए ये तैयार होता है, एम्पलीफिकेशन के लिए रेडी होता है, इसीलिए इसका वैक्यूम ट्यूब एम्पलीफायर में भी इस्तेमाल करते हैं। आगे देखते हैं, इसका बहुत मेजर इसमें एप्लीकेशन ये है कि इसको यूज किया जाता है as to identify the P type और N type semiconductor. P type semiconductor क्या होता है, पी टाइप सेमीकंडक्टर क्या होता है, जब सेमीकंडक्टर जो है उसमें जो है पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा हो जाता है, उसमें डोपिंग जो होता है ना, डोपिंग पढ़े होगे आप लोग ट्वेल्थ में, डोपिंग जो होता है ज़्यादा उसमें जो पॉजिटिव चार्ज होता है उसमें ज़्यादा मात्रा में डोपिंग कर दिया जाता है, इसलिए पी टाइप सेमीकंडक्टर हो जाता है। लेकिन अगर एन टाइप की बात की जाए तो एन टाइप कैसे क्या होता है, तो उसमें निगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन जो होता है उसका डोपिंग बहुत ज़्यादा कर दिया जाता है, इसीलिए वो एन टाइप सेमीकंडक्टर होता है। तो पी टाइप तो जाहिर सी बात है हॉल इफेक्ट है, तो इसमें देख ही रहे हो कि आप पॉजिटिव निगेटिव को कैसे ये दर्शा रहा है, यहाँ पे कैसे वोल्ट मीटर डेविएट कर रहा है। तो पी टाइप और एन टाइप सेमीकंडक्टर को आइडेंटिफाई करने के लिए भी ये हमारा जो है हॉल जो है हॉल वोल्टेज जो है हॉल इफेक्ट है इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। चलो तो अब हमारा ये जो स्टडी है ये हमारा कंप्लीट होता है और यही आपका फिजिक्स लैब का लास्ट एक्सपेरिमेंट था जो कि स्टडी था। इसको आपको सेम चीज़ मैंने जैसे शुरू स्टार्ट करते हुए आपको बताया था कि आपको जैसे जैसे आपका फिगर बनाया है वैसे ही नीटली आपको फिगर ड्रॉ करने हैं फाइल्स में या पिन पेज में, और जो जो थ्योरी लिखा हुआ है जैसे लिखा हुआ है, एप्लीकेशंस जैसे लिखा हुआ है सेम टू सेम वैसे ही आपको लिखने हैं। Nothing to be worry about the reading, इसमें हम लोग कोई रीडिंग नहीं लिए हैं, ना आपको कोई कैलकुलेशन करना है। So you will have to write only the things that I have written over here. Okay, so okay student, thank you so much, thank you.